हम बच्चो को संख्याओं का पिछले सपता हमने बच्चो को चित्रो द्वारा जोड़ना सिखाया था और आज हम संख्याओं के द्वारा उनको जोड़ सिखाने ही Good afternoon class Good afternoon class Sit down How do you want to? हमने आपको चित्रों के द्वारा जोड़ सिखाया था Yes कैसे सिखाया था बताईए खड़े ओके बताईए माइनस करके नहीं बराबर वो बराबर का निशान था दो हमने फूल के चित्र बनाये थे बीच में जोड का निशान था चिन था और उसके बाद दो फूल और बनाये थे फिर दोनों को जब हम इकटा करते हैं तो हमारे पास कितने फूल होते हैं चार इस तरह से हमने आपको चित्रों का जोड जोडना बताया था अच्छा ये क्या चीज है ये क्या चीज है पासा पाशा नहीं है पासा इसका कहा पर इस कौन से खेल में खेला जाता है कौन से खेल में खेलते हैं लोडो और इसमें ये क्या लिखा है मुझे समझ में नहीं आ रहा ही बताईए क्या है ये कौन हिंदी में बताई एक जो चार पाउ छे इसमें कितनी तक संख्या है छे तक संख्या है ठीक है और तो इससे जादा नहीं आ सकती इसमें है ना क्यूं नहीं आ सकती क्योंकि इसके छे साइड है ठीक है उपर नीचे दाइने बाएं आगे पीछे छे साइड है इसके ठीक सब लोग खेलते हो ना लूडो तो हम लोग आज इसी से इससे कैसे जोड़ना सीखेंगे वो हम आज आपको बताएंगे ठीक है दो बच्चे आईए आप जाएए चेतना इसको यहाँ पे ठेकिए कौन सा नंबर आया उदर दिखाईए कौन सा नंबर आया दो इसमें से दो उठाईए यह क्या है यह ऐसे ही गोला है ठीक है तो कितने गोले उठाएंगी दो ऐसे खड़ी हो जाएए आप फेकिए पासा कितना आया उदर दिखाईए तीन इसमें से हम कितने गोले उठाएंगे तीन उठाईए अब इन गोलों को हम इखटा रखके गिनेंगे रखिए यहाँ पे और इसको गिनिये एक दो तीन चार पास यह कितने होएं पास कितने होगें पास तो पहले सबसे पहले कौन सा अंग आया था दो उसके बाद तीन तीन तो बीच पे हमने यह क्य लगाया चिन जोड़ा फौह सा चिन है यह कौन सा है जोड ना इसको इस में रख दीजे बेटा जोड यह जोड का चिन है ठीक है तो हमने जो भी संख्या पासे के द्वारा फेकने पर जो संख्या आई उसको हमने उन दो संख्याओं को जोड दिया ठीक है दो संख्याओं को जोड दिया तो यह दो आये था कि एक दो और फिर यहां पर कितना था एक दो तीन तो यहां कुल कितना हो गया पांच यहां पर भी हम पांच लिखेंगे ठीक है चलिए और आईए और कौन करेगा जो कर चुका है वो नहीं आएगा दो अलग एक इस साइट से एक इस साइट से ठीक है चलिए चलिए पासा लीजिए कौन सा नमबर आया दिखाईए उधर उधर दिखाईए ठीक है रखिए अब इसमें से कितने गोले उठाएंगे चलो अब यह गोले यहाँ पे पहले दिखाईए आपने कितने गोले उठाएंगे पाँच और आपने उल्टे नहीं रखने इसको सीधा करिए पाँच अब यहाँ पे यह बनाईए आके ठीक से लिखो बेटा साफ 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 यह कौन सा है कौन सी संगिया है पाँच आप आईए आपके पास भी पाँच आये थे आप भी पाँच लिखिए क्यों यहाँ पर भी चिन लगाएंगे कोई और भी आया था नो तो अब आप अपने पाँच गोले यहाँ बनाईए और आप अपने पाँच गोले यहाँ बनाईए चलिए कचिन अब यह पाँच और पाँच मिलकर कितने बने कितने बन गे दस हिंदी में ऐसे नहीं लिखते हैं इसको लिखते हैं ऐसे ठीक है पाँच और पाँच मिलकर कितने बने पाँच यह कितनी गोलिया हो गई यहाँ पे दस गोलिया दस गोली की दस गोली की एक दहाई दस गोली की एक दहाई इकाई में नो होती नो तक जब एक संख्या वाले वो होते हैं वो इकाई होते हैं जब संख्या दो हो जाती है तब वो दहाई हो जाती है तो इसमें कितनी संख्या है कितनी संक्या है एक ये इकाई है और एक ये इकाई हुई और ये दहाई ठीक है इकाई और दहाई तो दहाई कितनी है एक और इकाई दस गोलिया का बराबर एक इकाई ठीक है बैठो और कौन करेगा आईए आजाओ चेत नपाल एक इसको दो फिर से फेको कितना आया तुमारा कितना आया अधर दिखाओ कैसे आया एक दो तीन और उसका भी कितना आया ये एकाई में है कि दहाई में है नमबर एकाई में है कि दहाई में ये जो संख्या है दहाई में है एक मिनट ये जो तीन है ये एकाई में है कि दहाई में ये सैकडा में है ये नमबर कितने इसमें है ये कौन सी है ये इकाई में आता है क्यों? क्योंकि इसमें एक संख्या है क्योंकि इसमें एक संख्या है अब ये दो संख्या जो तीन और तीन तीन इकाई और तीन इकाई मिलकर कितना बनता है? ये देखी छे, तो तीन, कितना होगा, छे, ये उठाईए पहले हाँ, ये नहीं किया, इसमें से उठाईए, तीन तीन नमबर आया था, अलग अलग दिखाओ, ऐसे दूर दूर दिखाओ थोड़ा सा, हाँ, अब इन सब को गिनिये कितने हुए, एस, गो, तीन, चार, पार, छे, कुल गोले कितने हो गए, छे, तो ये छे जो है, ये क्या है, इकाई है कि दहाई है, इकाई है, ठीक है, रखिए, तो तीन, तीन में जब तीन और मिल गया, जब तीन में और तीन जोड दिये, तो हमारे पास जो संखिया आई, वो कितनी है, छे, ठीक है, ये कौन सा नंबर है, पाँ, कौन सी संख्या है, पाच, ये कौन सी है, चार, पाँच और चार, जब पाँच और चार मिल कर कितने बनेंगे, कैसे, इसमें से उठाईए आके, पाँच बॉल्स उठाईए, चलिए, गिन्ये, एक, दो, पी, चार, पाँच, से, सार, आर, नो, कितना हो गया? नो, तो हमारे पास कितने गोले बनें, कितने गोले हमाने पास हो गए? नो, जब हमने इन दोनों से लेके मैंने इखटा किया तब हमारे पास कितने हो गए नौ गोले नौ यह इकाई में आया दहाई में क्यों क्योंकि यह अकेला नंबर है क्योंकि यह अकेली संख्या है इसलिए यह इकाई में आएगा एक से लेके नौ तक जो संख्या होती है वो हमारी इकाई में आती है जब वो संख्या दो हो जाती है तब वो किस में आती है दहाई में और जब संख्या तीन हो जाती है तो सैकडा बन जाता है वो ठीक है अब यहाँ पे मैंने 20 नंबर लिखा है ठीक है ये कौन सा नंबर है 20 ठीक अब यहां से हम इसको पासे को फेकेंगे और इसमें से जो नंबर आता जाएगा उतने यहां से ये गोल हम उठा लेंगे ये गोले हम उठाएंगे जिसकी संख्या 20 में पहले पहुँच जाएगी वो जीतेगा ठीक है? दो बच्चे आईए इदर से कोई आईए? अच्छा आजा चलिए पासा फेकिए और जो नंबर आएगा वो उठा के किनारे रखते जाएगा काउंट करके इसमें से गिनके ठीक है? यह कितना नंबर है? चार चार तो इसमें से कितने हम उठाएंगे? चार चलो इसकी संख्या हम कम किये दे रहे हैं इसकी संख्या हम 15 किये दे रहे हैं ठीक है? आँटे तीन आईए तीन पास कितना हुआ? यह कितना हुआ? गिन्हों इसको? आटे में सोरा हुआ एक बर और खेलिए इसको यहां पे ऐसे बराबर से रखिए पांच, चे, लाज, छाट, नौ, दज, जारा, बारा, तेरा, जादा, पंदा, तोला, सत्रा, अटारा, उने, तीस, तीस 21, कौन जीता? रन जीता कितने इसने पॉइंट्स बनाए? किसने अंक बनाए इसने? 31 और कितने बनाने थे? 15 ठीक है? चलिए एक बार हम लोग फिर खेलेंगे इसको अब आपने ही दूसरे बच्चे एक बार हम फिर से यहाँ पे संख्या लिख रहे हैं और उस संख्या में जो जिसका पहले नम जो अंक प्राप्त कर लेगा वो जीतेगा, ठीक है? अब की से हम कौन सी संख्या ले ले? बताईए 21 21, आच्छा चलिए हमने लिया 21 चलिए धीरे से? कितना आया? मुझे से बोलना है एक, ठीक है? और इसमें से उठाईए एक ऐसे ऐसे करके रखिए लाइन से इसको क्रम में ऐसे लगाओ हम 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 चलिए लाइन तॉट्स पांच अब गिनो कितने हो गए पांच छे सार आठ नौँ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अथारा उन्नीस अभी कम है तो क्या करेंगे फिर एक बार पासा और खेलिए आपके कितने होए ऐसे नहीं रखना फेला के रखना है न हाँ इस बीस एक्षिस बाइस बाइस कौन जीता दिव्या कौन जीता दिव्या ने कितने अंक बनाए बाइस और कितने बनाने थे 21 ठीके तो एक अंक दिव्या का जादा बना ठीके दिव्या के 22 अंक एक अंक से जीत हुई उसकी ठीके हम लोग संख्याओं का जिस तरह से जोड किया है हम लोग ने क्लास में कक्षा में जैसे किया है उसी तरह से हम घर से भी इस तरह से प्रैक्टिस करेंगे इसका अभ्यास करेंगे और कौपी में हम जोड के सवाल करके लाएंगे टीकिए टीकिए तेंक यू